आज जहानाबाद के पूर्व सांसद अरुण कुमार ने राजधानी पटना में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करने हुए करते हुए उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जब वे साथ दे रहे थे या फिर सरकार को चलाने के लिए, उनको बनाने के लिए जब वे नीतीश कुमार के साथ थे, उस दौरान को, उस काल को उन्होंने अपना सबसे बड़ी गलती बताया है। उन्होंने कहा कि वे पाप कर रहे थे। इसके अलावा उन्होंने STET अभ्यर्थियों के लिए बोला, उन्होंने सरकार पर तमाम तरह के आरोप लगाए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि हमने इस चुनाव में राष्ट्रीय जनता दल का भी समर्थन किया केवल इसलिए कि नीतीश कुमार चुनाव हार जाएं। उन्होंने कहा, उन्होंने चिराग पासवान को लेकर भी कहा, उन्होंने चिराग पासवान को साफ तौर पर समर्थन किया है। उन्होंने जो चाचा पशुपति पारस ने चिराग पासवान के, उनको कहा कि वे गिट्टी हैं। उन्होंने कहा कि रामविलास पासवान ने उन्हें पत्थर बनाया, लेकिन वे अब गिट्टी हैं और वो भी अच्छे गिट्टी भी नहीं है। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। और आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो मुख्य बातें की हैं, महत्वपूर्ण बातें की हैं, उस पर हम एक एक करके चर्चा करेंगे। सबसे पहले उन्होंने STET अभ्यर्थियों का जो मुद्दा है, हमने देखा कि दो दिन पहले किस प्रकार से राजधानी पटना में सड़कों पर दौड़ाकर उन्हें पीटा गया और पिछले कई दिनों से यह मुद्दा लगातार चलता आ रहा है। इस पर उन्होंने कहा, उन्होंने कहा कि 10 साल 11 साल पहले शिक्षक पात्रता परीक्षा को पास कर लोग नौकरी की आस लिए बैठे हैं और राज्य के शिक्षा मंत्री साहब कहते हैं कि अभी धैर्य रखो। आखिर अभ्यर्थी और कितना दिन धैर्य रखेगा? उन्होंने अभ्यर्थियों से कहा कि आप सब लोग एकजुट होइए, गुटबाजी में मत पड़िए, एकजुट होकर सरकार से लड़िए, अपना हक मांगिए। उन्होंने कहा कि STET अभ्यर्थियों के साथ हम हर मोर्चे पर उनके साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि शिक्षकों पर जो लाठी बरसाना है वो सरकार की बेशर्मी को दर्शाता है। जिन शिक्षकों को सरकार सम्मान दे सकती है, जिन शिक्षकों को सम्मान देना चाहिए, उन पर राजधानी पटना के सड़कों पर दौड़ा दौड़ा कर सरकार लाठियां गिरवाती है। उन्होंने कहा कि सरकार परमानेंट नौकरी देना चाहती नहीं है, केवल कॉन्ट्रैक्ट के नाम पर नौकरी देती है और कुछ महीने काम कराकर कब किसे कहां फेंक दिया जाएगा इसका कोई भी गारंटी नहीं है। हमने देखा है कि पैरामेडिकल के छात्र हों या फिर कई जो अलग-अलग जो, जो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जो अभ्यर्थी हैं, जो नौकरी करने वाले हैं, वे लगातार सरकार से अपनी मांग रख रहे हैं, लेकिन सरकार उन्हें कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड ही रख रही है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को साफ करने के लिए हमने इस बार के चुनाव में राजद को भी वोट दिलवाया है और मगध से हमने नीतीश कुमार को साफ भी करवा दिया है। उन्होंने यह एक बड़ा बयान दिया कि उन्होंने राजद का साथ दिया था इस चुनाव में। इसके अलावा उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को हटाने के लिए वे राजद का भी साथ देना पड़े तो वे तैयार हैं और वे देते रहेंगे। उन्होंने बेतिया का उदाहरण देते हुए कहा कि बेतिया पूरा डूब चुका है और शिक्षा और जो सिंचाई मंत्री हैं वो ड्रोन सिस्टम की बात करते हैं, उनका ड्रोन कहाँ है इसका कोई अता पता नहीं है। वे ड्रोन से क्या निगरानी कर रहे हैं, वे क्या हाईटेक, हाईटेक तरीके से बांधों को क्या मरम्मत करवा रहे हैं, किस प्रकार से बाढ़ को रोक रहे हैं, इस, इस बारे में किसी को कोई जानकारी नहीं है। पूरा बिहार डूब रहा है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने पूरे बिहार को एकदम बर्बाद कर दिया। अपने 16 साल के कार्यकाल में उन्होंने बिहार को हर मोर्चे पर बर्बाद किया है। और उन्होंने कहा कि बिहार सरकार खुद भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रही है, वो खुद भ्रष्टाचार को बढ़ा रही है। चिराग पासवान को लेकर उन्होंने कहा कि चिराग पासवान के अंदर वो शक्ति है, चिराग पासवान में वो सामर्थ्य है कि वो रामविलास पासवान के जैसे बिहार में दलितों पिछड़ों के नेता बन सकते हैं। समाज के हर तबके की अगर वो बात करें तो वो एक युवा है और बिहार उनमें अपना भविष्य देख रहा है। उन्होंने कहा कि चिराग पासवान को एक तरह से उन्होंने राय दिया कि चिराग पासवान को दिल्ली से आकर बिहार में गांव-गांव घूमना चाहिए, लोगों से मिलना चाहिए, गरीबों के बीच जाना चाहिए, उनकी समस्याओं को समझना चाहिए, सुनना चाहिए और इस आधार पर उन्हें अपने पक्ष में जन समर्थन जुटाना चाहिए। तो निश्चित रूप से चिराग पासवान बिहार में खुद को, बिहार की राजनीति में खुद को स्थापित करने में सफल होंगे। उन्होंने इसके अलावा उन्होंने जो चिराग पासवान के चाचा है पशुपति पारस, उस पर भी उन्होंने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि रामविलास पासवान के चलते पशुपति पारस जो भी थे वो बने थे, उनके द्वारा बनाए गए थे, लेकिन उनके जाने के बाद से जिस प्रकार से पशुपति पारस ने किया वो चिराग पासवान के साथ बिल्कुल गलत है। उन्होंने कहा कि रामविलास पासवान का व्यक्तिगत रूप से हमारे ऊपर एहसान है और इसीलिए हम चिराग पासवान के साथ खड़े हैं और चिराग पासवान के साथ गलत हुआ है इस लिहाज से भी हम उनके साथ खड़े हैं। उन्होंने चिराग पासवान को यही राय दिया कि वे बिहार में वापस आए, गरीब गरीबों से मिले, यहाँ पे गरीबों से मुलाकात करें, गांव में जाएं, ग्रामीणों से मुलाकात करें और जो असल समस्या है उसे समझने की कोशिश करें। और आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने नीतीश कुमार पर निशाना साधा तो एक तरफ STET अभ्यर्थियों का मुद्दा सामने रखा तो दूसरी, दूसरी तरफ चिराग पासवान का भी समर्थन किया है। जहां तक बात चिराग पासवान की है तो पांच तारीख से आशीर्वाद यात्रा उनकी शुरू होने वाली है और आशीर्वाद यात्रा को लेकर बिहार में बड़े पैमाने पर जो चिराग पासवान का जो गुट है उसके तरफ से तैयारी भी की जा रही है और कहा जा रहा है कि जो केंद्रीय मंत्रिमंडल का विस्तार है वो भी केवल आशीर्वाद यात्रा के लिए रुका है। वो आशीर्वाद यात्रा के जरिए देखना चाहता है कि चिराग पासवान के अंदर कितनी शक्ति है, वो अपने पिता के द्वारा बनाए गए जो वोट बैंक है, जो मतदाता है, उनको अपने साथ जोड़ने में कितना सक्षम है। और यह सब देखने के बाद भाजपा की तरफ से यह फैसला लिया जा सकता है कि मंत्रिमंडल में पशुपति पारस को शामिल किया जाएगा या फिर चिराग पासवान को। आगे जो कुछ जानकारी आएगी उसे हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अगर Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष रसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।